Hello students, welcome back. मैं Ankit Gohil आप सबका स्वागत करता हूं। स्टूडेंट्स, आज हम स्टैंडर्ड 11 के Chapter - 8 के practical नंबर 16, 17 एंड 18 के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Chapter - 8 का 16 practical. तो आई होप कि लिनक्स सिस्टम के अंदर Terminal विंडो कैसे ओपन करना है वो आप सबको पता ही होगा। हमने काफ़ी सारी practicals अभी तक देख चुके हैं। तो आई होप कि सबको अभी पता चल गया कि कैसे practicals विंडो ओपन करनी है, Terminal विंडो ओपन करना है। तो just right click on desktop and click on open terminal. हम जल्दी से अपना फोल्डर ओपन कर लें। हमारा फोल्डर था 11 कॉमर्स करके, तो मैं यहाँ पे कमांड लिख रहा हूँ सी डी और अपने फोल्डर का नाम डेट इज़ 11 कॉमर्स। जैसे मैं एंटर प्रेस कर रहा हूँ, आप देख सकोगे वहाँ पे कमांड प्रॉम्प्ट के अंदर मेरी डायरेक्टरी वहाँ पे ओपन हो चुकी है। तो जल्दी से हम यहाँ पे अपना 16 नंबर का प्रोग्राम ओपन करें। तो 16 नंबर के प्रोग्राम को ओपन करने के लिए हम वहाँ पे कमांड लिखेंगे vi स्पेस स्क्रिप्ट 16 और जैसे ही एंटर प्रेस कर रहे हैं तो आप वहाँ पे अपनी स्क्रीन के ऊपर आप 16 नंबर की स्क्रिप्ट का कोडिंग आप वहाँ पे देख सकते हो। चलिए कोड को एक्सप्लेन करें। तो सबसे पहले यहाँ पे हमने कमेंट लाइन के अंदर वहाँ पे स्क्रिप्ट की डेफिनेशन लिखी हुई है कि 16 नंबर की स्क्रिप्ट हम किसके लिए बना रहे हैं। तो वहाँ पे डेफिनेशन है कमेंट सेक्शन में, क्योंकि फर्स्ट लाइन के अंदर हमने वहाँ पे हैश लिखा हुआ है। और Terminal में अगेन याद करा दूँ कि Terminal के अंदर अगर आपने हैश के साथ कोई लाइन की स्टार्टअप किया हुआ है तो वहाँ पे वो कमेंट गिना जाएगा। तो यहाँ पे स्क्रिप्ट 16 और कॉलन करके हमने उसकी डेफिनेशन लिखी हुई है कि script to check file size. Okay, ये कमेंट लाइन है तो प्रोग्राम के एग्जीक्यूशन के दौरान वहाँ पे वो ध्यान में नहीं लिया जाएगा। तो यहाँ पे हम स्क्रिप्ट बना रहे हैं कि पर्टिकुलर फाइल की साइज चेक करवानी है। तो फाइल साइज चेक करवाने के लिए हमें वहाँ पे एक फाइल नेम एंटर करना ज़रूरी रहेगा। तो हम वहाँ पे इको कमांड के थ्रू एक मैसेज प्रिंट करा रहे हैं कि जब भी हम प्रोग्राम को रन करेंगे तब यह मैसेज वहाँ पे डिस्प्ले होगा कि एंटर अ फाइल नेम, यानी कि वो हमसे पूछेगा कि हम कौन सी फाइल का नाम एंटर करना चाहेंगे। तो हम जो भी फाइल नाम एंटर करवाना चाहे वो हम फाइल नेम वहाँ पे लिख सकते हैं। फिर नेक्स्ट लाइन के अंदर लिखा हुआ है कि रीड एफ नेम, यानी कि हम जो भी फाइल का नाम वहाँ पे एंटर करेंगे वो नाम एफ नेम नाम के वेरिएबल के अंदर वो क्या होगा, वहाँ पे स्टोर होगा। ओके, फिर हम वहाँ पे एक इफ कंडीशन के साथ वहाँ पे एक कंडीशन चेक करा रहे हैं कि if minus S dollar F name minus A space minus W dollar F name. तो यहाँ पे ये कंडीशन क्या कहती है कि जो minus S F dollar F name लिखा हुआ है, डेट मीन्स माइनस एस का मतलब क्या रहेगा कि हमने यहाँ पे जो भी फाइल नेम हमने वहाँ पे एंटर किया हुआ होगा, क्या वो फाइल नेम वहाँ पे एग्जिस्ट है, और अगर एग्जिस्ट होगी तो वो क्या वो ज़ीरो साइज से ज़्यादा है, वो वहाँ पे वो क्या करेगा, चेक करेगा। और लास्ट में हमने वहाँ पे लिखा हुआ है माइनस डब्ल्यू तो माइनस डब्ल्यू का मतलब ये रहेगा कि हमने जो भी फाइल का नाम लिखा हुआ है वहाँ पे उसकी राइट परमिशन होनी चाहिए और जो भी हमने फाइल लिखा हुआ है वो फाइल भी वहाँ पे एग्जिस्ट होनी चाहिए। ओके, और माइनस ए का मतलब हमने देखा ही है कि ये दोनों कंडीशन वहाँ पे ट्रू होगी तभी जाकर हम वहाँ पे क्या हो जाएँगे, मैसेज डिस्प्ले होगा। अदरवाइज अगर वहाँ पे एक भी गलती होगी यानी कि कोई भी एक कंडीशन वहाँ पे ट्रू नहीं हुई तो वहाँ पे हमें वहाँ पे एल्स पार्ट में जो मैसेज लिखा हुआ है वो वहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा। ओके, यानी कि अगेन हम रिपीट कर दे कि वहाँ पे हम जो भी फाइल नेम एंटर करा रहे हैं वो फाइल नेम वहाँ पे एग्जिस्ट होनी चाहिए और उसकी साइज़ ज़ीरो से ज़्यादा होनी चाहिए, वो हम वहाँ पे फर्स्ट कंडीशन में चेक करा रहे हैं, that is a minus S dollar F name. और दूसरी कंडीशन हम वहाँ पे चेक करा रहे हैं minus W dollar F name के अंदर कि हम जो भी फाइल नेम एंटर कर रहे हैं वो फाइल नेम यानी कि वो फाइल वहाँ पे एग्जिस्ट होनी चाहिए और उस फाइल के ऊपर राइट परमिशन होनी चाहिए। ओके, तो अगर दोनों कंडीशन मेरी ट्रू हो जाएगी तो देन पार्ट के अंदर लिखा हुआ वहाँ पे मेरा इको स्टेटमेंट वहाँ पे एग्जीक्यूट हो जाएगा कि dollar F name has a size greater than zero and user has write permission on it. Okay, अगर इन दोनों में से कोई भी एक कंडीशन मेरी रॉन्ग हो जाएगी तो वहाँ पे एल्स पार्ट में लिखा हुआ मेरा मैसेज वहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा, जो मैंने लिखा हुआ है वहाँ पे कि echo dollar F name has size zero और user does not have write permission on it. अगर वहाँ पे मेरी सेकंड कंडीशन रॉन्ग हुई तो वहाँ पे मेरा एल्स पार्ट में लिखा हुआ जो भी स्टेटमेंट है वो स्टेटमेंट वहाँ पे प्रिंट हो जाएगा। ओके, और लास्ट में मैंने लिखा हुआ है वहाँ पे एफ आई यानी कि कंडीशन वहाँ पे मैं एंड कर रहा हूँ। ओके, अब हम आगे देखें यानी कि इस प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन देखें तो एग्जीक्यूशन देखने के लिए हम प्रोग्राम से बाहर जाएंगे। तो प्रोग्राम से बाहर जाने के लिए हम वहाँ पे एस्केप शिफ्ट के साथ कॉलन एंड डब्ल्यू क्यू लिखकर एंटर प्रेस करेंगे। तो जैसे ही आप यहाँ पे एंटर प्रेस कर रहे हो वापस आप टर्मिनल विंडो पे आ रहे हो। अब हम वहाँ पे प्रोग्राम का एग्जीक्यूट करेंगे और प्रोग्राम को रन करने के लिए हम कमांड लिखेंगे वहाँ पे कि एस एच स्पेस स्क्रिप्ट 16 और लिखने के बाद जैसे ही वहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे वहाँ पे एक इको मैसेज का जो स्टेटमेंट था वो वहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा, यानी कि एक मैसेज वहाँ पे मुझे दिख रहा है कि एंटर अ फाइल नेम। तो मैं वहाँ पे एक फाइल नेम एंटर कर रहा हूँ स्क्रिप्ट 10। जैसे ही मैंने वहाँ पे अपनी फाइल नेम लिखी और मैं एंटर प्रेस कर रहा हूँ मुझे वहाँ पे मैसेज दिख रहा है कि script 10 has size greater than zero and user has a write permission on it, क्योंकि ये जो मेरी स्क्रिप्ट 10 है उसके ऊपर राइट परमिशन वहाँ पे रखी हुई है। अब वो परमिशन है या नहीं वो हम कैसे चेक करेंगे, तो उसके लिए यहाँ पे एक कमांड है एल एस माइनस एल, जैसे आप लिखोगे तो आपकी पर्टिकुलर करंट फोल्डर के अंदर, करंट डायरेक्टरी के अंदर कितनी फाइल्स जो भी आपने बनाई होगी सारी फाइल्स के परमिशन के साथ एक लिस्ट आउट आपको देखने को मिलेगा, जहाँ पे आप देख सकते हो मिडल पोर्शन के अंदर यानी कि जो लिस्ट मेरा आया हुआ है उस लिस्ट के मिडल पार्ट में आपको वहाँ पे स्क्रिप्ट 10 दिख जाएगा और जहाँ पे वो परमिशन वहाँ पे दिख रहा है that is R W dash R W dash R W dash जो आपको कुछ दिख रहा है that is my permission, that is a read and write, read and write की परमिशन वहाँ पे दी गई है, इसीलिए वहाँ पे मुझे परमिशन वाला मैसेज भी मिल रहा है कि राइट परमिशन ऑन इट करके। ओके, अगर हमें यहाँ पे परमिशन पर्टिकुलर हटाना हो तो वो हम कैसे हटाएंगे, तो सबसे पहले ये स्क्रीन को हम क्लियर कर दें। तो क्लियर करने के लिए हम वहाँ पे कमांड लिखेंगे क्लियर और एंटर प्रेस करेंगे तो वहाँ पे पूरी स्क्रीन क्लियर हो जाएगी। तब हमें वो परमिशन चेंज करनी हो तो चेंज करने के लिए कौन सा कमांड लिखेंगे, तो हम वहाँ पे लिख रहे हैं कि C H mode space U G O. यहाँ पे यू जी ओ का मतलब रहेगा यूज़र ग्रुप एंड अदर्स। फिर जो भी परमिशन हमें वहाँ पे देनी हो या फिर हटानी हो उस परमिशन हमें वहाँ पे लिखनी पड़ेगी। डेट इज़ मुझे राइट परमिशन हटानी है तो मैं वहाँ पे लिख रहा हूँ माइनस डब्ल्यू और कौन सी फाइल में से हटानी है तो उस फाइल का नाम डेट इज़ स्क्रिप्ट टेन। और जैसे ही मैं एंटर प्रेस कर रहा हूँ वहाँ पे वो परमिशन चेंज हो गई होगी। अगेन मैं L S minus L command से चेक कर लूँगा तो एल एस माइनस एल लिखने के बाद मैं जैसे ही एंटर प्रेस कर रहा हूँ सेम अगेन सेम जगह पर यानी कि मिडल पोर्शन के अंदर आप देख सकते हो कि जहाँ पे आपको आर डब्ल्यू आर डब्ल्यू दिख रहा था वहाँ पे सिंपल आपको वहाँ पे क्या लिख रहा है अभी minus R dash dash minus R dash dash minus R etcetera. Okay, तो वही चीज़ आपको वहाँ पे देखने को मिल रही है। डेट इज जो मेरी राइट परमिशन थी वो राइट परमिशन वहाँ से मैंने हटा दी है। ओके, अब मैं वहाँ पे अपने जो प्रोग्राम था यानी कि 16 नंबर की जो स्क्रिप्ट थी उसको एग्जीक्यूट करूँगा और अगेन जो मुझे फाइल का नाम पूछा जा रहा है उस फाइल के नाम के अंदर मैं अगेन वहाँ पे स्क्रिप्ट 10 एंटर कर रहा हूँ और मैं चेक करूँगा कि मुझे कौन सा आंसर वहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है। तो अगेन मैं चलो स्क्रिप्ट को एग्जीक्यूट कर रहा हूँ और मैं लिख रहा हूँ वहाँ पे एस एच और स्पेस स्क्रिप्ट 16। तो जैसे ही मैंने लिख कर एंटर प्रेस किया तो वहाँ पे मुझे मैसेज आ रहा है कि एंटर अ फाइल नेम, तो मैं वहाँ पे फाइल नेम लिखूंगा अगेन स्क्रिप्ट 10 और जैसे ही मैं एंटर प्रेस कर रहा हूँ मुझे वहाँ पे मैसेज डिस्प्ले हो जाएगा कि script 10 has a size 0 और user does not have a write permission on it, क्योंकि मैंने वहाँ पे परमिशन उसको चेंज कर दी है। उसके लिए मुझे एल्स पार्ट में जो भी मैंने लिखा हुआ था वो मुझे मैसेज वहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा क्योंकि अभी स्क्रिप्ट 10 में राइट परमिशन नहीं है। ओके, तो चलिए अब वापस से जैसा था यानी कि जो राइट परमिशन थी वो राइट परमिशन मैं वहाँ पे दे रहा हूँ, यानी कि अभी अगेन सी एच मोड करके यू जी ओ करके मैं वहाँ पे प्लस डब्ल्यू लिखकर वहाँ पे राइट परमिशन असाइन कर रहा हूँ और जैसे एल एस माइनस एल कर कर मैं वहाँ पे लिस्ट देखूँगा तो अगेन मुझे वहाँ पे रीड एंड राइट करने की परमिशन मुझे वहाँ पे अलोकेट हो जाएगी। तो स्टूडेंट्स आपको ये याद रखना है कि पर्टिकुलर फाइल में आपको अगर वहाँ पे परमिशन देनी हो तो आप वहाँ पे C H mode U G O यानी कि यूज़र ग्रुप एंड अदर्स तीनों को अगर परमिशन देनी हो तो तीनों का नाम लिखकर आप वहाँ पे प्लस और माइनस सिंबल के साथ वो परमिशन देना या फिर वो परमिशन हटाना आप वहाँ पे काम कर सकते हो। रीड राइट एंड एग्जीक्यूट के लिए हमें परमिशन देनी होती है, वो हमने सिक्स चैप्टर के अंदर भी देखा था आपको कैसे देनी है। अगेन हमने यहाँ पे एक रिवीजन क्लास ले ली छोटी सी।
तो इस हिसाब से आपको जो स्क्रिप्ट नंबर 16 का एग्जीक्यूशन करना था वो एग्जीक्यूशन आप ऐसे कर सकते हो और एल एस माइनस एल की मदद से आपको लिस्ट वहाँ पे चेक करा सकते हो कि आपको किस हिसाब से वहाँ पे एग्जीक्यूशन यानी कि जो परमिशन है वो परमिशन आपने किस हिसाब से सारी अपने प्रोग्राम में दे रखी है। तो आई होप ये जो 16 नंबर की स्क्रिप्ट के अंदर आपको जो कुछ भी समझाया गया है वो आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए नेक्स्ट स्क्रिप्ट के बारे में हम डिस्कस करें तो हमारी नेक्स्ट स्क्रिप्ट है स्क्रिप्ट नंबर 17। तो स्क्रिप्ट नंबर 17 को ओपन करने के लिए हम कमांड लिख रहे हैं वहाँ पे vi space script 17 और जैसे एंटर प्रेस कर रहा हूँ आपकी स्क्रीन के ऊपर वो 17 नंबर की पूरी स्क्रिप्ट आपको वहाँ पे दिख रही है। 17 नंबर की स्क्रिप्ट को हम समझे तो यहाँ पे हमने कमेंट लाइन के अंदर वहाँ पे उसको लिखा हुआ है डेफिनेशन की script to find the file with the maximum size, यानी कि यहाँ पे हम बात अलग अलग फाइल्स का नाम एंटर करेंगे तो हम यहाँ पे अपने प्रोग्राम के थ्रू थ्री फाइल्स वहाँ पे नाम एंटर करेंगे और तीनों फाइल में से किस फाइल की साइज ज़्यादा है वो हम वहाँ पे डिस्प्ले कराएंगे, उस फाइल का नाम वहाँ पे डिस्प्ले कराएंगे। तो चलिए प्रोग्राम को समझते हैं। तो सबसे पहले क्लियर लिखा हुआ है, डेट मीन्स वो सारा टर्मिनल विंडो पे जो भी कुछ कमांड्स लिखे हुए थे पहले वो सारे क्लियर हो जाएंगे। फिर इको कमांड से हम वहाँ पे एक मैसेज डिस्प्ले करा रहे हैं कि enter name of the first file, okay, और जो फर्स्ट फाइल यूजर वहाँ पे एंटर कराएगा तो वो वहाँ पे एफ नेम वन नाम के वेरिएबल के अंदर स्टोर कराएगा। फिर अगेन एक मैसेज डिस्प्ले होगा कि enter name of the second file, और जो सेकंड फाइल का नाम यूजर एंटर करेगा वो वहाँ पे एफ नेम टू नाम के वेरिएबल के अंदर वो स्टोर करेगा। एंड फिर अगेन मैसेज डिस्प्ले होगा कि enter name of the third file, तो जैसे ही तीसरी फाइल का नाम हमने लिखा और जैसे एंटर प्रेस कर रहे हो तो वो जो तीसरा नाम था वो वहाँ पे एफ नेम थ्री नाम के वेरिएबल के अंदर वो क्या होगा, स्टोर होगा। फिर यहाँ पे तीनों फाइल का नाम आ गया है, तो हम वहाँ पे अब क्या कर रहे हैं कि डब्ल्यू सी कमांड का यूज़ कर कर हमें जो फील्ड चाहिए वही फील्ड हम वहाँ पे अभी क्या कर रहे हैं साथ में वहाँ पे ले लेंगे। हमने वहाँ पे नेक्स्ट लाइन में लिखा हुआ है कि F size one is equal to एक सिंगल कोट किया हुआ है, वहाँ पे लिखा हुआ है कि W C minus C dollar F name one और cut minus D, double quote में हमने वहाँ पे एक ब्लैंक रखा हुआ है और माइनस एफ करके फर्स्ट नंबर लिखा हुआ है। डेट मीन्स व्हाट कि यहाँ पे जो भी आपकी फाइल साइज आपको वहाँ पे देखने को मिल रही थी उसमें से मुझे फर्स्ट कॉलम चाहिए, ओके, तो उसके लिए वहाँ पे हमने लिखा हुआ है माइनस एफ करके वन, डेट इज मेरी फील्ड की फर्स्ट नंबर की कॉलम मुझे वहाँ पे कट करके वहाँ पे क्या करना है, F size one, F size two and F size three नाम के वेरिएबल के अंदर मुझे क्या करना है, उसको स्टोर करना है। ओके, हमें पता है कि डब्ल्यू सी कमांड का यूज़ क्या होगा कि जब भी हम डब्ल्यू सी कमांड करेंगे तो पर्टिकुलर फाइल के अंदर कितने कैरेक्टर्स है वो पूरे कैरेक्टर्स पूरी फाइल की साइज़ के साथ वहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा। तो उसमें से मुझे कौन सा चाहिए, तो सिर्फ फर्स्ट फील्ड की वैल्यू चाहिए थी, तो मैंने वहाँ पे कट कमांड का यूज़ कर कर क्या कर दिया, वहाँ पे वो value respectively F size one, F size two and F size three नाम के वेरिएबल के अंदर मैंने स्टोर करा दी।
अब वहाँ पे मैं तीनों फाइल की साइज वहाँ पे डिस्प्ले कराऊंगा कि echo size of dollar F name is equal to dollar size one, फिर echo size of dollar F name two is equal to dollar F size two and echo size of dollar F name three is equal to dollar F size three. तो यहाँ पे मैंने तीनों फाइल के नाम के साथ वहाँ पे पर्टिकुलर उसकी साइज कितनी थी वो मैंने वहाँ पे डिस्प्ले करा दिया। अब मुझे चेक करवाना है कि इन तीनों साइज में से मैक्सिमम कौन है, तो उसके लिए मैंने वहाँ पे कंडीशन लिखा हुआ है कि इफ ब्रैकेट के अंदर dollar F size one space minus E Q that is equal to का सिंबल है यहाँ पे dollar F size two minus A dollar F size one minus E Q dollar F size three. तो हम यहाँ पे कंडीशन चेक करा रहे हैं कि तीनों फाइल की कंडीशन हम वहाँ पे चेक करा रहे हैं कि क्या तीनों कंडीशन वहाँ पे जो फाइल है वो कंडीशन के मुताबिक किस हिसाब से काम कर रही है। तो हमने पहली कंडीशन वहाँ पे लिखी हुई कि dollar F size one is equal to dollar F size two and dollar F size one equal to dollar F size three. अगर वहाँ पे डॉलर एफ साइज वन जो हमारा वेरिएबल था यानी कि जो उस फाइल वहाँ पे उसके इक्वल टू होगी या फिर वो क्वेश्चन जो हमारा थर्ड नंबर की फाइल थी वो वहाँ पे उसको इक्वल कर रही है। अगर तीनों फाइल मेरी यहाँ पे इक्वल कर रही है तो वहाँ पे मुझे मैसेज प्रिंट होगा कि echo all files have the same size. Okay, क्या पता यूजर्स वहाँ पे तीनों फाइल के नाम के अंदर एक ही फाइल का नाम लिख दे तो भी हमें उस टाइप की कंडीशन तो चेक करवानी ही पड़ेगी। तो उसी टाइप की कंडीशन को चेक करवाने के लिए हमने ये कंडीशन लिखी हुई है ये क्या है, दोनों जो फाइल्स हमने वहाँ पे तीनों फाइल्स हमने वहाँ पे रखी हुई है क्या वो तीनों इक्वल साइज की है, अगर है तो वहाँ पे मैसेज प्रिंट होगा कि all files have the same size. Okay, फिर नेक्स्ट एक कंडीशन हम चेक करा रहे हैं कि एलिफ ब्रैकेट के अंदर लिखा हुआ है कि dollar F size one minus D T that is a greater than dollar F size two, और क्योंकि हमने वहाँ पे सॉरी वहाँ पे हमने एंड का सिंबल का यूज किया है that is a minus A dollar F size one greater than dollar F size three. Okay, तो हम यहाँ पे कंडीशन चेक करा रहे हैं अगेन, क्या F size one F size two नाम के वेरिएबल से बड़ी है, okay, and F size one greater than F size three, तो क्या एफ साइज थ्री से भी एफ साइज वन बड़ी है, तो वो कंडीशन हम वहाँ पे चेक करा रहे हैं। अगर दोनों कंडीशन के अंदर एफ साइज वन वहाँ पे बड़ी है तो वहाँ पे इको मैसेज प्रिंट होगा कि dollar F name has the maximum size.
ओके, तो हमने कंडीशन चेक करा ली कि एफ साइज टू से एफ साइज वन बड़ी है एंड एफ साइज थ्री से एफ साइज वन बड़ी है। ओके, तो वो कंडीशन चेक करा दिया। अगर वहाँ पे ट्रू हो गया तो वहाँ पे होगा कि F name one has a maximum size. फिर अगेन कंडीशन एक चेक करा रहे कि एल इफ, फिर कंडीशन में हमने वहाँ पे सेकंड फाइल को हम चेक करा रहे हैं कि dollar F size two is greater than dollar F size one and dollar F size two greater than dollar F size three. क्या जो दूसरी नंबर की फाइल है वो पहले नंबर से एंड तीसरे नंबर से बड़ी है? अगर वहाँ पे उसकी बड़ी होगी वो फाइल सेकंड नंबर की, तो वहाँ पे इको मैसेज में प्रिंट होगा कि dollar F name two has maximum size. और एल्स पार्ट के अंदर लिखा dollar F name three has the maximum size. अगर ऊपर वाली दोनों कंडीशन वहाँ पे फॉल्स हो जाएगी तो मेरी तीसरी फाइल जो भी है उसकी साइज ऑटोमेटिकली मेरी क्या हो जाएगी, बड़ी ही होगी, क्योंकि वहाँ पे दोनों कंडीशन रॉन्ग हो रही है। तो दैट मीन्स व्हाट कि मेरी तीसरी फाइल की साइज क्या है, ज़्यादा है। ओके, और लास्ट में हमने लिखा हुआ है वहाँ पे एफ आई। यहाँ पे सिंपल कुछ नहीं है, कंडीशन ही चेक करा रहे हैं कि क्या फर्स्ट फाइल दूसरी और तीसरी फाइल से वहाँ पे बड़ी है। फिर सेकंड लाइन यानी कि जो सेकंड स्क्वायर ब्रैकेट थे दूसरी लाइन में, उसमें वहाँ पे चेक करा है कि दूसरा नंबर की फाइल पहले और तीसरे नंबर से वहाँ पे क्या बड़ी है, उस हिसाब से हम वहाँ पे क्या कर रहे हैं, मैसेज प्रिंट कर रहे हैं। तो चलिए प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करें। तो एग्जीक्यूट करने के लिए हम प्रोग्राम से बाहर जाएंगे और बाहर जाने के लिए हम कमांड यूज़ करेंगे एस्केप शिफ्ट के साथ कॉलन और डब्ल्यू क्यू। हम जैसे ही एंटर प्रेस करेंगे आप टर्मिनल की स्क्रीन के ऊपर आ जाओगे और हम वहाँ पे प्रोग्राम को एग्जीक्यूशन करने के लिए हम कमांड लिखेंगे S H space script seventeen. तो जैसे ही हम एंटर प्रेस करेंगे वो हमें मैसेज पूछ रहा है कि enter name of first file. तो हम वहाँ पे अपनी पहली फाइल का नाम लिखेंगे, तो हम लिख रहे हैं वहाँ पे स्क्रिप्ट एट। जैसे ही एंटर प्रेस करा हमें वो दूसरी फाइल का नाम पूछ रहा है कि enter the name of second file, तो हम सेकंड फाइल का नाम लिखेंगे। और जैसे ही लिखने के बाद एंटर प्रेस कर रहे हैं वहाँ पे तीसरी फाइल का नाम पूछ रहा है कि enter name of the third file, तो वहाँ पे हम एक और फाइल का नाम लिख रहे हैं दैट इज अ स्क्रिप्ट फिफ्टीन। और स्क्रिप्ट फिफ्टीन लिखने के बाद जैसा हम एंटर प्रेस कर रहे हैं जो तीनों फाइल की साइज हमें वहाँ पे डिस्प्ले हो रही है और इन तीनों में से जो मैक्सिमम साइज है वो वहाँ पे हमें मैसेज डिस्प्ले हो रहा है कि script fifteen has the maximum size, क्योंकि स्क्रिप्ट एट के लिए यहाँ पे टू जीरो एट साइज है, स्क्रिप्ट टेन के लिए टू टू फोर है एंड स्क्रिप्ट फिफ्टीन के लिए थ्री फोर थ्री है। तो यहाँ पे सबसे बड़ी साइज कौन सी हुई, तो कि थ्री फोर थ्री, तो वहाँ पे मैसेज डिस्प्ले होगा कि script fifteen has the maximum size. तो यहाँ पे मैसेज डिस्प्ले होगा script fifteen has the maximum size. Okay, तो आपने जो भी यहाँ पे अपनी फाइल्स नेम एंटर करी होगी उसमें से जिस फाइल की साइज ज़्यादा होगी वो वहाँ पे मैसेज डिस्प्ले हो रहा है। ओके।
आई होप इस प्रोग्राम के अंदर आपको जो कुछ भी समझाया गया वो आपको समझ में आ गया होगा।
चलिए अब नेक्स्ट स्क्रिप्ट की बात करें तो नेक्स्ट स्क्रिप्ट है हमारी स्क्रिप्ट 18। तो उसको ओपन करने के लिए हम वहाँ पे कमांड लिखेंगे कि vi space script 18 और जैसे ही एंटर प्रेस करेंगे तो वहाँ पे 18 नंबर की स्क्रिप्ट ओपन हो जाएगी। तो 18 नंबर की स्क्रिप्ट क्या कहती है, तो कोड को समझे हम वहाँ पे। तो सबसे पहले कमेंट लाइन के अंदर हमने वहाँ पे लिखा हुआ है कि script 18 script to perform various files and directory operation. तो हम यहाँ पे क्या करेंगे कि एक स्क्रिप्ट ऐसी बना रहे हैं कि जिसके अंदर हम वहाँ पे अलग-अलग फाइल्स और डायरेक्टरी के ऊपर हमें जो भी कुछ ऑपरेशन परफॉर्म करना है वो ऑपरेशन हम एक ही स्क्रिप्ट के अंदर से कर सके। तो उसके लिए हम यहाँ पे एक मेनू बना रहे हैं और मेनू बनाने के लिए हम वहाँ पे इको कमांड का यूज़ कर रहे हैं। तो हमने वहाँ पे लिखा हुआ है कि echo one dash display current directory, यानी कि हमें जो भी फाइल और डायरेक्टरी के ऊपर जो जो ऑपरेशन परफॉर्म करा रहे हैं, करने वाले हैं, उसका वहाँ पे हमने एक लिस्ट बनाया है। तो echo two make a directory, echo three copy a file, echo four rename a file, echo five delete a file, echo zero फिर एग्जिट। यानी कि हमने पर्टिकुलर ऑपरेशंस को वहाँ पे एक नंबरिंग दे दिया कि एक नंबर पे ही आपके लिए वहाँ पे करंट डायरेक्टरी डिस्प्ले करेगा, दो नंबर है वो आपके लिए डायरेक्टरी क्रिएट करेगा, तीन नंबर फाइल को कॉपी करेगा, चार नंबर रीनेम करेगा, पाँच नंबर फाइल को डिलीट करेगा, फिर जीरो प्रेस करने से आप एग्जिट हो जाओगे, एक्सेट्रा। ओके, एंड लास्ट में हमने वहाँ पे लिखा हुआ है कि echo minus n enter your choice और ब्रैकेट में हमने लिखा हुआ है zero dash five, that means user को पता चले कि यहाँ पे चॉइस कौन सी वैल्यूज में से लेनी है। तो वहाँ पे बताया हमने कि जीरो टू फाइव के बीच में आपको वहाँ पे क्या करना है, वैल्यू एंटर करवानी है। जो यूजर वैल्यू एंटर करवाएगा वो चॉइस नाम के वेरिएबल के अंदर वो क्या हो जाएगा, स्टोर हो जाएगा। और जो भी हमने नीचे नंबरिंग के अंदर जो भी कोडिंग लिखा हुआ है उसके मुताबिक वो क्या करेगा, एग्जीक्यूट करेगा। यानी कि मैंने अगर थ्री नंबर प्रेस किया तो थ्री नंबर किसके लिए है, तो कि कॉपी करने के लिए। तो कॉपी करने के लिए जो कोड मैंने वहाँ पे लिखा हुआ है वो वहाँ पे एग्जीक्यूट होगा। सिंपल। प्रोग्राम को देखिए अगेन, तो केस डॉलर चॉइस इन करके हमने लिखा हुआ है, डेट मीन्स वहाँ पे मैंने जो भी चॉइस एंटर करी होगी वो चॉइस के मुताबिक वहाँ पे one two three four five जो कोडिंग मैंने वहाँ पे लिखी हुई है वो वहाँ पे एग्जीक्यूट होगी। तो हम सबसे पहले जो कोड मैंने लिखा हुआ है उसको बात समझे। तो सबसे पहला कोडिंग था हमारा डिस्प्ले दी करंट डायरेक्टरी। तो करंट डायरेक्टरी के लिए हमें वहाँ पे प्रेजेंट वर्किंग डायरेक्टरी नाम का कमांड यूज करना है, that is a P W D. तो सिंपल इको कमांड में हमने वहाँ पे पी डब्ल्यू डी लिखा हुआ है। तो जैसे ही कोई यूजर वहाँ पे वन प्रेस करेगा तो उसकी जो भी प्रेजेंट वर्किंग डायरेक्टरी होगी उसका वहाँ पे लिस्ट यानी कि वो लाइन आपको देखने को मिलेगी। फिर ये जो डबल सेमीकोलन आपको दिख रहा है, डेट मीन्स व्हाट कि ये क्या करेगा कि अपने जो केस है, यानी कि जो मेरा फ़र्स्ट नंबर का जो केस है, उसको वो वहाँ पे एंड हो रहा है, वो डिक्लेयर करेगा वहाँ पे। ओके, जब तक इसको वहाँ पे केस वन के अंदर डबल सेमीकोलन नहीं मिलेंगे, तब तक वो अपने स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करता रहेगा। दैट मीन्स यहाँ पे वो केस का एंड दिखा रहा है। फिर दो नंबर के अंदर मैंने वहाँ पे लिखा हुआ है कि echo minus n enter name of the directory to be created, यानी कि दो नंबर मेरा किसके लिए है, तो मेक अ डायरेक्टरी, डायरेक्टरी बनाने के लिए है, तो मैं उसके रिगार्डिंग्स में वहाँ पे दो नंबर के अंदर मेरे कोड्स लिखूंगा वहाँ पे। तो मैंने वहाँ पे लिखा हुआ है कि डायरेक्टरी बनाने के लिए वहाँ पे क्या करो, आप डायरेक्टरी का नाम एंटर करो। जो भी नाम एंटर करूंगा मैं वहाँ पे वो डी नेम नाम के वेरिएबल के अंदर वो स्टोर होगा। फिर एक कंडीशन में वहाँ पे चेक करा रहा हूँ कि इफ ब्रैकेट के अंदर लिखा minus D dollar D name, यानी कि माइनस डी क्या करेगा कि वो चेक कर रहा है कि आइदर मैं जो भी नाम वहाँ पे लिख रहा हूँ उस नाम की डायरेक्टरी ऑलरेडी एग्जिस्ट है या नहीं है। अगर वहाँ पे एग्जिस्ट है तो इको कमांड वहाँ पे डिस्प्ले होगा, यानी कि ध्यान के अंदर जो मैंने इको लिखा हुआ है वो डिस्प्ले होगा कि directory with the name already exist. Okay, अगर वहाँ पे ऑलरेडी जो मैं नाम लिख रहा हूँ उस नाम की डायरेक्टरी मेरी प्रेजेंट वर्किंग डायरेक्टरी में ऑलरेडी एग्जिस्ट है तो मुझे वहाँ पे मैसेज आ जाएगा ऑलरेडी एग्जिस्ट वाला। अगर वहाँ पे वो ऑलरेडी एग्जिस्ट नहीं है तो वहाँ पे एल्स पार्ट के अंदर कमांड जो लिखा हुआ है वो कमांड एग्जीक्यूट होगा, that is M K D I R, यानी कि वो कमांड जो डायरेक्टरी क्रिएट करने के लिए होता है वो M K D I R and dollar D name, यानी कि डी नेम नाम के वेरिएबल में मैंने जो नाम लिखा था अपने डायरेक्टरी का वो वहां से ले लेगा और एक डायरेक्टरी क्रिएट कर देगा और सक्सेसफुली डायरेक्टरी क्रिएट हो जाएगी तो मुझे वो मैसेज डिस्प्ले कराएगा कि directory dollar D name created successfully, यानी कि जिस नाम की डायरेक्टरी मुझे बनानी थी उस नाम की डायरेक्टरी सक्सेसफुली क्रिएट हो गई है। ओके, फिर कंडीशन बंद हुई, यानी कि एफ आई और डबल सेमीकोलन, दैट मीन्स सारे स्टेटमेंट का यहाँ पे क्या हो रहा है, एंड हो रहा है। फिर थर्ड नंबर के केस की तरफ हम बात करें तो थर्ड नंबर का केस है हमारा कॉपी करने के लिए, यानी कि पर्टिकुलर फाइल को अगर हमें कॉपी करना है तो हम कॉपी करने के लिए कैसा कमांड यूज करेंगे। तो वहां पे लिखा हुआ है कि echo minus n enter a source file name, यानी कि ऑब्वियसली कॉपी करना हो तो मुझे सबसे पहले कोई एक फाइल का नाम तो चाहिए कि कौन सी फाइल को कॉपी करनी है। तो वो जिस फाइल को मुझे कॉपी करनी है उस फाइल का नाम मुझे सबसे पहले लिखना है और जो मैं फाइल का नाम लिख रहा हूँ वो वहाँ पे एस फाइल नाम के वेरिएबल के अंदर वो स्टोर होगा। फिर अगेन इको करके एक मैसेज प्रिंट कर रहा हूँ कि एंटर डेस्टिनेशन फाइल नेम, यानी कि पर्टिकुलर मैंने एक फाइल को कॉपी तो कर दिया, फिर मैंने उस पर्टिकुलर फाइल को कौन से नए नाम से मुझे उसको अपने डायरेक्टरी के अंदर स्टोर कराना है तो उस नई फाइल का नाम मैं वहाँ पे लिखूंगा डेस्टिनेशन फाइल नेम के रूप में। और जो मैं फाइल वहाँ पे नाम लिख रहा हूँ डेस्टिनेशन फाइल वाले मेनू में, तो वहाँ पे वो फाइल यानी कि उस फाइल का नाम वहाँ पे डी फाइल नाम के वेरिएबल में स्टोर होगा। और कॉपी कमांड को एग्जीक्यूट होने के लिए वहाँ पे कमांड लिखा हुआ है कि C P minus U dollar S name space dollar D name. Okay, तो यहाँ पे वो क्या करेगा, जो भी सोर्स फाइल की फाइल थी उसको कॉपी करके डी फाइल वाली कंटेंट में उसको, यानी कि उस फाइल की नाम के हमने जो भी रखा हुआ होगा उस नाम की नई फाइल वो क्या कर देगा, क्रिएट कर देगा। And again double semicolon, that means what कि हमने वहाँ पे पूरे स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो गए प्रोग्राम, यानी कि वो केस खत्म हो गया है। फिर फोर्थ वन की बात करें तो फोर्थ वन हमारा है रीनेम ऑफ फाइल। तो फाइल को रीनेम करने के लिए हम किस हिसाब से हम काम करेंगे, तो रीनेम करने के लिए हमने वहाँ पे सबसे पहले एक इको फाइल लिखा हुआ है। सेम एज कॉपी जैसा ही होगा कि मुझे जिस फाइल को वहाँ पे रीनेम करनी होगी तो उस फाइल का नाम सबसे पहले चाहिए और फिर उसका नया नाम मुझे क्या देना है वो मुझे वहाँ पे लिखना पड़ेगा। तो सेम इको कमांड में हमने लिखा हुआ है कि enter a old file name, तो मुझे कौन सी फाइल को रीनेम करना है तो उस पुरानी फाइल का नाम मुझे वहाँ पे लिखना पड़ेगा और जो नाम मैं वहाँ पे लिख रहा हूँ वो ओल्ड एफ नाम की वेरिएबल के अंदर स्टोर होगा। फिर मुझे वहाँ पे नई फाइल का नाम यानी कि कौन सा मुझे रीनेम करके नया नाम कौन सा लिखना चाहिए वो मुझे वहाँ पे मैसेज डिस्प्ले होगा। तो मैं नई फाइल का नाम वहाँ पे लिखूंगा और जैसे मैं एंटर प्रेस कर रहा हूँ तो वो जो नया नाम मैंने लिखा था वो नया नाम न्यू एफ नाम के वेरिएबल के अंदर स्टोर होगा। और रीनेम का कमांड हमने देखा था सिक्स चैप्टर सेवन चैप्टर के अंदर भी कि M V dollar old F space dollar new F. तो यहाँ पे जो भी हमें रीनेम करना था तो रीनेम करने के लिए कमांड था हमारा एम वी कमांड, जो पर्टिकुलर फाइल और डायरेक्टरीज को वहाँ पे रीनेम करेगा। तो एम वी कमांड का यूज़ कर कर हम अपनी पर्टिकुलर जो भी एग्जिस्टिंग फाइल है उसको वहाँ पे हम नए नाम से स्टोर करा सकते हैं। अगेन डबल सेमीकोलन मीन्स अपने केस नंबर फोर के स्टेटमेंट वहाँ पे एग्जीक्यूट हो गए हैं। ओके, फिर केस नंबर फाइव की बात करें तो केस नंबर फाइव के पर्टिकुलर फाइल्स को डायरेक्टरीज को अगर मुझे डिलीट करना हो तो डिलीट करने के लिए वहाँ पे कमांड है R M, R M command, और जो भी आपको फाइल डायरेक्टरीज डिलीट करनी हो तो वो आप वहाँ पे अपना नाम वहाँ पे उस पर्टिकुलर फाइल का नाम वहाँ पे आप लिख सकते हो। तो जो फाइल डिलीट करनी होगी उस फाइल का नाम आपको लिखना होगा, तो उसके लिए वहाँ पे इको कमांड में मैसेज डिस्प्ले करा रहा है कि enter a file name to be deleted. तो जो मुझे फाइल नेम डिलीट करनी है वो फाइल नेम का नाम मैं वहाँ पे लिखूंगा तो वो एफ नेम नाम के वेरिएबल के अंदर स्टोर होगा। और पर्टिकुलर जो मैंने फाइल का नाम लिखा है जो मुझे डिलीट करनी है वो डिलीट करने के लिए मैं कमांड एग्जीक्यूट कर रहा हूँ कि आर एम, और वो वहाँ पे एफ नेम के अंदर जो फाइल का नाम स्टोर होगा वहाँ से वो वैल्यू ले लेगा और वो पर्टिकुलर फाइल को क्या कर देगा, डिलीट कर देगा। फिर अगेन डबल सेमीकोलन मीन्स वहाँ पे स्टेटमेंट सारे एग्जीक्यूट हो गए। फिर वहाँ पे जीरो केस की वैल्यू आई, यानी कि जीरो केस के अंदर हमने वहाँ पे लिखा हुआ है एग्जिट जीरो, यानी कि अगर यूजर्स ने प्रोग्राम एग्जीक्यूट करा मगर उसको कोई भी ऑपरेशन परफॉर्म नहीं करना है तो उसको बाहर निकलने के लिए वो क्या करेगा, जीरो प्रेस करेगा, तो वो ऑटोमेटिक प्रोग्राम के एग्जीक्यूशन में से बाहर आ जाएगा। ओके, और लास्ट में एक हैस्ट्रिक का सिंबल लिखा हुआ है हमने और वहाँ पे एक मैसेज प्रिंट करा रहा है कि echo incorrect choice existing script, बराबर। तो यहाँ पे इनकरेक्ट चॉइस बताएगा कि क्योंकि यूजर्स अगर चाहे तो वहाँ ज़ीरो टू फाइव के अलावा कोई वैल्यू अगर वहाँ पे एंटर कर रहा है तो वहाँ पे ये मैसेज डिस्प्ले होगा कि भाई इनकरेक्ट चॉइस है, क्योंकि यूजर्स वहाँ पे कोई भी एंट्री वहाँ पे कर सकता है। ज़रूरी नहीं है कि हमने वहाँ पे लिखा गया है कि ज़ीरो के फाइव, जीरो डैश फाइव, तो वो ज़ीरो टू फाइव के बीच में ही एंट्री करे। उसने शायद six seven eight nine ten eleven कोई भी नंबर वहाँ पे अगर दबाया तो वहाँ पे एक एरर मैसेज डिस्प्ले होना चाहिए कि भाई यहाँ पे क्या है, एक गलती है, आपने गलत चॉइस डाली हुई है। ओके, तो चलिए प्रोग्राम को हम एग्जीक्यूट करें। तो एग्जीक्यूट करने के लिए हम वहाँ पे कमांड लिखेंगे एस्केप शिफ्ट के साथ कॉलन डब्ल्यू को लिखकर हम एंटर प्रेस करेंगे। आप वहाँ पे टर्मिनल की स्क्रीन पे आ जाओगे। तो सबसे पहले एग्जीक्यूट करने के लिए हम कमांड लिखेंगे कि एस एच स्क्रिप्ट एटीन। तो आपको वहाँ पे लिस्ट डिस्प्ले हो रहा है कि वन नंबर के लिए ये, टू नंबर के लिए ये। तो हम वहाँ पे लिख रहे हैं कि एंटर योर चॉइस हमें पूछ रहा है, तो हम वहाँ पे वन नंबर एंटर करें। जैसे ही वन लिख कर हमने एंटर प्रेस करा तो वहाँ पे आप देख सकते हो कि आपका करंट डायरेक्टरी जो भी होगी उसका वहाँ पे एड्रेस डिस्प्ले हो रहा है। ओके, फिर अगेन स्क्रिप्ट को एग्जीक्यूट करेंगे और एग्जीक्यूट करने के लिए अगेन एस एच कमांड का यूज़ करेंगे। अगेन आपको वहाँ पे लिस्ट डिस्प्ले हो जाएगा। अब हम वहाँ पे दो नंबर प्रेस करेंगे तो वहाँ पे मैसेज डिस्प्ले हो रहा है कि enter name of the directory to be created. जो भी डायरेक्टरी क्रिएट करनी थी उस डायरेक्टरी का आप नाम लिखो। तो मैं यहाँ पे एक नाम लिख रहा हूँ डेमो। तो वहाँ पे डेमो लिखने के बाद जैसे ही मैं एंटर प्रेस कर रहा हूँ तो मुझे वहाँ पे मैसेज डिस्प्ले हो रहा है कि directory demo created successfully. Again program को एग्जीक्यूट कर रहा हूँ और एग्जीक्यूट करने के लिए कमांड लिखूंगा एस एच स्क्रिप्ट एटीन। तो लिस्ट जो आ रहा है उसमें मैं अब थर्ड नंबर प्रेस करूंगा, यानी कि थर्ड नंबर लिखने के बाद मैं एंटर प्रेस करूंगा तो मैसेज वहां पे डिस्प्ले हो रहा है कि enter a source file name. Okay, तो थर्ड नंबर मेरा कॉपी करने के लिए है, तो मुझे कौन सी फाइल कॉपी करनी थी, तो वो सोर्स फाइल के अंदर मैं वहाँ पे लिख रहा हूँ स्क्रिप्ट वन। ओके, और जैसे एंटर प्रेस कर रहा हूँ मुझे डेस्टिनेशन फाइल नेम पूछ रहा है, यानी कि अब नई फाइल का नाम मुझे क्या लेना है, तो नई फाइल का नाम मैं वहाँ पे ले रहा हूँ एस वन। ओके, तो स्क्रिप्ट वन का जो भी कोड था वो सारा कोड वहाँ पे एस वन नाम की फाइल के अंदर स्टोर हो जाएगा। तो जैसे ही मैं वहाँ पे एंटर प्रेस करूँगा तो वहाँ पे सक्सेसफुली फाइल कॉपी हो जाएगी, और वो कॉपी फाइल हुई या नहीं हुई, यानी कि एस वन नाम की फाइल बनी है या नहीं बनी है, वो देखने के लिए मैं कमांड एग्जीक्यूट करूँगा डी आई आर. तो आप देख सकते हो कि फोर्थ कॉलम के अंदर लास्ट लाइन के अंदर मुझे दिखा है कि एस वन मेरा लिखा हुआ है। दैट मीन्स सक्सेसफुली वो फाइल मेरी क्रिएट हो गई है। अब उसके अंदर कंटेंट कॉपी हुए या नहीं हुए वो चेक करने के लिए मैं S1 नाम की फाइल को ओपन करूंगा। तो ओपन करने के लिए कमांड है vi s1 और एंटर प्रेस करूंगा तो आप देख सकोगे कि स्क्रिप्ट वन के अंदर जो भी कोडिंग्स हमने लिखे हुए थे वो सारे डिट्टो कोडिंग के साथ, यानी कि सारे कंटेंट के साथ वहाँ पे मेरी फाइल क्या हो गई है, पूरी की पूरी कॉपी हो गई है। ओके, तो चले S1 में से बाहर निकलेंगे और अगेन अपनी स्क्रिप्ट को, यानी कि 18 नंबर की स्क्रिप्ट को हम वहाँ पे एग्जीक्यूट करेंगे। और एग्जीक्यूट करने के बाद हमने फर्स्ट सेकंड थर्ड नंबर देख लिया। अब हम वहाँ पे फोर नंबर प्रेस करेंगे तो फोर लिखने के बाद मैं एंटर प्रेस करूंगा तो मुझे वहाँ पे मैसेज डिस्प्ले हो रहा है कि एंटर ओल्ड फाइल नेम। तो मेरी जो ओल्ड फाइल नेम थी, यानी कि जो एक भी एग्जिस्टिंग हमने S1 नाम की फाइल बनाई उसको ही हम वहाँ पे रीनेम करेंगे। तो वहाँ पे मैं लिख रहा हूँ वहाँ पे S1 और जैसे एंटर प्रेस कर रहा हूँ तो मुझे वहाँ पे पूछ रहा है कि एंटर न्यू फाइल नेम। तो मुझे S1 की जगह पर अब मुझे चेंज करना है तो मैं वहाँ पे करूँगा PR1। ओके, तो मुझे वो रीनेम करनी है, तो रीनेम करने के लिए मैंने वहाँ पे लिखा हुआ है PR1। ओके, तो S1 की जो मैंने फाइल सेव करी थी वो वहाँ से हट कर अब नए नाम से सेव होगी, that is a PR1। Okay, तो जैसे ही मैंने एंटर प्रेस करा वो सक्सेसफुली रीनेम हो गई होगी। वो हुई ना हुई वो चेक करने के लिए अगेन dir कमांड का यूज करना है। तो आप देख सकोगे कि जो फोर्थ लाइन के अंदर ऊपर वाले practical में, यानी कि जब मैंने थर्ड नंबर एग्जीक्यूट किया था तब वहाँ पे फोर्थ कॉलम के अंदर लास्ट लाइन में आपको S1 दिख रहा था, जो अभी के practical वाले के यानी कि अभी के आउटपुट में आपको नहीं दिख रहा। वहां पे देखो S1 गायब हो गया है, फोर्थ कॉलम में नहीं दिख रहा, मगर उसकी जगह पर वहां पे PR1 दिख रहा है क्योंकि हमने उसका नाम चेंज कर दिया है और S1 का नाम हटाकर हमने वहां पे PR1 लिखा हुआ है। तो यू कैन सी कि यहाँ पे PR1 दिख रहा है। फिर अगेन प्रोग्राम को एग्जीक्यूट कर रहे हैं और अब हम वहाँ पे क्या करेंगे, पाँच नंबर वहाँ पे एग्जीक्यूट कराएंगे। तो वो एग्जीक्यूट कराने के लिए हम वहाँ पे लिखेंगे अपना कमांड, यानी कि पाँच नंबर हम एंटर कराएंगे। तो पाँच नंबर एंटर करेंगे और हमें जो फाइल डिलीट करनी होगी उस डिलीटेड फाइल का नाम लिखेंगे। ओके, तो मैं वहाँ पे अपनी PR1 ही वहाँ पे क्या कर रहा हूँ उसको डिलीट करूँगा क्योंकि मल्टीपल फाइल्स मुझे नहीं चाहिए। तो वहाँ पे मैं PR1 लिखकर एंटर प्रेस करूँगा, वो सक्सेसफुली डिलीट हो जाएगी। वो हुई ना हुई वो अगेन चेक करने के लिए हम अगेन dir कमांड का यूज़ करेंगे और आप देख सकोगे कि जहाँ पे वो PR1 एग्जिस्ट थी, यानी कि हमारे PRG1 के ऊपर, तो आप नीचे नए वाले आउटपुट के अंदर वहाँ पे आप देख सकोगे कि वो वहाँ से गायब है, दैट मीन्स वो सक्सेसफुली डिलीट हो गई है। ओके, तो इस हिसाब से आप अपनी स्क्रिप्ट को एग्जीक्यूट करा सकते हो। तो जो भी ऑपरेशन परफॉर्म करना था फाइल्स के ऊपर, डायरेक्टरी के ऊपर, तो आप वहाँ पे उसको एग्जीक्यूट कर सकते हो। अब एग्जिट करने के लिए हम वहाँ पे लिखेंगे, प्रोग्राम को अगेन एग्जीक्यूट करेंगे और एग्जीक्यूट करने के बाद हम वहाँ पे ज़ीरो प्रेस करेंगे तो हम सक्सेसफुली प्रोग्राम से बाहर आ जाएंगे और अपनी कमांड प्रॉम्प्ट की लाइन के ऊपर हम वहाँ पे अगेन वहाँ पे वापस आ जाएंगे। तो ये था आपका केस स्टेटमेंट के आप अपनी स्क्रिप्ट को किस हिसाब से सीक्वेंस वाइज आपको एग्जीक्यूट करना हो तो सीक्वेंस वाइज एग्जीक्यूट कर सकते हो। पर्टिकुलर किस ऑपरेशन को डायरेक्टली परफॉर्म करना था तो आप कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म करना चाहते हो वो नंबर लिखोगे तो उसके मुताबिक भी आप वहाँ पे एग्जीक्यूट अपनी स्क्रिप्ट को कर सकते हो। ओके, तो I hope कि आज के वीडियो के अंदर आपको जो भी कुछ समझाया गया, यानी कि आपको स्क्रिप्ट नंबर 16 समझाई, स्क्रिप्ट नंबर 17 समझाई, स्क्रिप्ट 18 समझाई, वो सारे स्क्रिप्ट के बारे में आपको समझ में आ गया होगा। तो नेक्स्ट स्क्रिप्ट के साथ और नेक्स्ट practical के साथ हम जल्दी वापस मिलेंगे। तब तक good bye, take care and thank you all.